हेलो दोस्तों, Gaytri ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं बनाऊंगी कटहल की सब्जी। तो दोस्तों, ये कटहल की सब्ज़ी मैं आज बहुत ही अलग तरीके से बनाने वाली हूँ। मैं ये कटहल की सब्ज़ी बनाई हूँ कुकर में। तो रेसिपी देखने के लिए आप पूरा वीडियो देखिए, देखते रहिए। तो चलिए पहले हम गैस पे कुकर चढ़ा देते हैं। तो दोस्तों, मैंने गैस पे कुकर चढ़ा दिया है। अब कुकर में पानी डालूंगी। तो अब हम इसमें कुछ चीज़ें डालेंगे, जैसे नमक डाल देंगे, हल्दी डाल देंगे और कुटी हुई kali mirch और कुटी हुई long डाल देंगे। तो चार चार काल, चार kali mirch, चार long ले लीजिए, उसको कूट लीजिए, हल्का सा दरदरा कर लीजिए। उसके बाद डाल दीजिए, मैंने नमक डाल दिया, अब हल्दी भी डाल दिया, अब long और kali mirch कूट के डाल देंगे। अब दोस्तों हल्का सा इसमें अदरक डालेंगे, पतला पतला स्लाइस करके। अब हम इसमें एक चम्मच तेल डाल देंगे। उबाल आ गया पानी में, उबाल आने के बाद ही एक चम्मच तेल डालें। उसके बाद अब हम ये कटहल डाल देंगे दोस्तों। कटहल डाल डाल के दोस्तों सिर्फ एक सीटी लगाना है और सीटी लगाते ही जैसे सीटी आ जाए आपको तुरंत कुकर से सीटी निकाल देना है। उसमें सीटी रोक के नहीं, गैस नहीं बननी चाहिए कुकर में, नहीं तो हमारा कटहल गल जाएगा। मैंने ये तीन pyaj ले लिए और दो Tamatar ले लिया, अदरक ले लिया, कुछ lahsun ले लिया और ये hari mirch ले ली। तो अब हम इन सारी चीज़ों को दोस्तों हम बिल्कुल मोटा मोटा काटेंगे, हमें बारीक काटने की कोई ज़रूरत नहीं। हम यहाँ मेहनत करने नहीं आए हैं। बहुत ही आसान तरीके से ये सब्ज़ी बनाऊंगी और बहुत ही थोड़ा अलग तरीके से आज मैंने कटहल की सब्ज़ी बनाई है और बहुत ही आसान तरीके से। मैंने मोटा मोटा pyaj काट लिया, मोटी मोटी hari mirch काट लेंगे और ये मैंने lahsun को भी लंबा मोटा मोटा काट लिया है। मैंने अदरक को भी हल्का मतलब ग्रेट कर लिया है। अब इन सारी चीज़ों को मैंने काट लिया है। Dhaniya की डंठल ले ली है, मैंने इसको भी काट लिया है और ये दो Tamatar जो मैंने लिए थे उनको भी काट लिया है। मैंने एक ह, एक बड़ी इलायची, दो hari ilayachi, चार long और कुछ kali mirch के Dane और dalchini ले ली है। इन सारे मसालों को मैं dalchini को छोड़ के मैं सारे मसाले कूट लूँगी। तो मैंने कूट लिए, मैंने कुकर खोल के देख लिया, मेरी सीटी आ गई थी तो मैंने निकाल दिया था। अब मैं कटहल निकाल लूँगी। मेरा कटहल उबल गया है। हमें हल्का ही उबालना, ज़्यादा नहीं उबालना, क्योंकि हमें इस कटहल को फ्राई करना है। तब इसको हमने दोस्तों ये पानी हमें फेंकना नहीं है, हम पानी इस पानी को इसी सब्जी में हम यूज करेंगे। तो मैंने तीन बड़े चम्मच इसमें तेल डाल दिया है सरसों का। तो दोस्तों हम सरसों के तेल में कटहल बनाएंगे। आपको जो आप जो तेल यूज करते हैं रेसिपी में आप वो तेल डाल दीजिए। अब मैं कटहल डाल दूँगी, कटहल को फ्राई कर लूँगी। तो दोस्तों हमें कटहल भी ज़्यादा नहीं फ्राई करना, हल्का सा ही फ्राई करना है। ऐसे ही चलो मतलब कुकर को हिलाते हुए हम फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा हमें कटहल को टेस्ट करके मतलब टेस्ट नहीं करना, हल्का हल्का हम चला देंगे। उसके बाद हम कटहल को निकाल लेंगे। तो दोस्तों हमारा कटहल फ्राई हो गया। अब इसको हम निकाल लेंगे और जो तेल बचेगा हमें उसी तेल में ही सब्जी बनानी है। तो दोस्तों हमारा जो तेल बचा है हम दूसरा तेल नहीं डालेंगे, हम इसी तेल में सब्जी बना लेंगे। तो मैंने खड़े मसाले जो मैंने कूट के रखे थे वो सारे डाल लिया है। अब इसमें हम जीरा डाल देंगे।
तो दोस्तों जीरा मैंने एक चम्मच से थोड़ा सा कम डाला है, आप एक चम्मच भी डाल सकते हैं। तो एक चम्मच से थोड़ा सा कम होगा दोस्तों। अब हम इसमें डालेंगे लहसुन और अब हम लहसुन को थोड़ा सा हल्का सा ब्राउन करेंगे। हमें सारी चीज़ों को ज़्यादा फ्राई नहीं करना। अब हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे ये अदरक भी डाल देंगे ग्रेट किया हुआ। इन सारी चीज़ों को थोड़ा थोड़ा सा भून लेंगे, फ्राई कर लेंगे। अब हम डालेंगे इसमें प्याज। तो दोस्तों मैंने बड़े बड़े दो प्याज तीन प्याज लिए थे तो मैं सारे वो देखिए बड़े बड़े काट के मैंने इसमें डाल दिया। मैंने प्याज को पहले ही काट लिया था तो मैं प्याज को भी डाल दूँगी। दोस्तों प्याज को भी हमें हल, हल्का सा ही ब्राउन करना, ज़्यादा नहीं ब्राउन करना। प्याज के साथ ही मैं ये धनिया मतलब थोड़ा चला के धनिया डाल दिया और दोस्तों प्याज के साथ ही मैंने साबुत दो लाल मिर्च डाल दी थी। अब ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया। उसके बाद अब इसमें हम हल्दी डालेंगे। हल्दी डाल के इन मसालों को चला लेंगे। थोड़ा ही भूनेंगे, हमें कोई चीज़ ज़्यादा नहीं भूनना है दोस्तों। उसके बाद हम टमाटर को भी डाल देंगे, टमाटर को भी थोड़ा सा ही भूनेंगे। अब हम इसमें डालेंगे दोस्तों वो मसाला जिससे हमारी पूरी सब्ज़ी का टेस्ट ही बदल जाता है, लेकिन उससे पहले हम नमक डाल देंगे। तो देखिए दोस्तों, अब मैंने ये Mutton मसाला डाला है। Mutton मसाला मैंने डेढ़ चम्मच भर के डाला है दोस्तों। दोस्तों इस Mutton मसा, मसाले से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। मैंने साथ में ही धनिया पाउडर मतलब कोरिएंडर पाउडर डाल दिया। तब सारे मसालों को मिला देंगे। मिलाने के बाद अब इसमें हम थोड़ा सा वही जो कटहल से पानी निकला था वो डालेंगे। हल्का सा डालिए, चार से पाँच चम्मच के करीब। इसमें मतलब थोड़ा सा मसाला हमारे हल्का सा तले में चिपक गए तो उनको छुड़ाने के लिए थोड़ा सा पानी डालेंगे, हल्का सा चलाएँगे। उसके बाद हम ये पानी डाल देंगे थोड़ा सा दोस्तों। और डाल के दोस्तों इसको हमें पानी को पूरा ही जला देना है, मतलब पूरी तरह से नहीं चलाना है, थोड़ा सा पानी जला देना है, क्योंकि हम इससे, इस पानी से हम मसाले गलाएँगे। तो दोस्तों मैंने कुकर में चार सीटी लगा दी। चार सीटी लगाने के बाद देखिए हमारा मसाला, मसाले से पानी सारा जल गया। अब मसाले को चलाते हुए, करछी से चलाते हुए इसका जितना पानी बचा है हम उसको भी चला लेंगे। देखिए दे, हम मसाले में कितनी बढ़िया प्योरी बनी, ऐसे लग ही नहीं रहा है कि हमने ये इतने बड़े बड़े मतलब खड़े खड़े मसाले इतने बड़े बड़े काट के डाले थे। बिल्कुल नहीं लग रहा है ना दोस्तों, ऐसे लग रहा है हमने मतलब मिक्सी में पीस के मसाले यूज किए हो। कितना बढ़िया हमारा मसाला बनके तैयार हुआ है। दोस्तों जिनके पास जिनके पास मिक्सी वगैरह नहीं है आप इस तरह बना सकते हैं, नहीं जिनके पास है वो भी एक बार इस तरह ट्राई करके देखिए। बहुत ही अच्छी सब्जी बनती है कटहल की, बहुत ही बहुत ही टेस्टी।
तो दोस्तों, अब हम वो पानी सारा डाल देंगे इसमें, जो पानी मतलब कटहल से बचा था, जिसमें हमने हमने कटहल को बॉईल किया था। सारा पानी डाल के इसमें उबाल आने देंगे। उबाल आने के बाद हम फ्राई किया हुआ कटहल डाल देंगे। कटहल डालने के बाद अब इसको हम थोड़ा सा चला देंगे। चलाने के बाद अब इसमें हम दोस्तों सीटी नहीं लगाएँगे। एक प्लेट कोई ऐसी मतलब ढक दीजिए और ढकने के बाद पाँच मिनट धीमी आँच करके, मीडियम आँच करके चार से पाँच मिनट ही पकाइए। ज़्यादा हमें नहीं पकाना क्योंकि हमारा कटहल पका हुआ है पहले से। हमने कटहल को उबाला था और फ्राई किया था। अगर आप उबालना नहीं चाहते हैं तो आप डायरेक्ट फ्राई करके बना सकते हैं। अगर उबालना है तो दोस्तों आप ऐसे ही उबाल लीजिए, सीटी नहीं लगाइए, दो से तीन मिनट सारी चीज़ों को डाल के उबाल लीजिए। दोस्तों देख लीजिए हमारी सब्ज़ी कितनी बढ़िया बन के तैयार हुई है। बहुत बहुत ही टेस्टी दोस्तों ये सब्ज़ी बनी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो दोस्तों थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे, हरा धनिया डाल के अब इसको हम एक बाउल में सर्व करेंगे। तो देखिए दोस्तों हमारी सब्ज़ी कितनी बढ़िया लग रही है। थोड़ी सी हम धनिया डाल देंगे। धनिया डालने के बाद देखिए हमारी सब्ज़ी और भी प्यारी लग रही। दोस्तों सब्ज़ी प्यारी ही नहीं लग रही, दोस्तों सब्ज़ी खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगी है, बहुत ही टेस्टी हमारी बनके तैयार हुई। दोस्तों दोस्तों एक बार आप अपने घर में इस तरह सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करें, फिर जानेंगे कि हाँ कटहल का असली स्वाद क्या होता है। दोस्तों बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी बनके तैयार हुई। दोस्तों अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और प्लीज़ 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 दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।